हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्ते एंड जय श्री राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। तो देखिए टाइम हो रखा है, पौने ग्यारह बज रहे हैं और नहा धो के काम हो गया मेरा फ्री और यहाँ बना रही हूँ मैं आलू भर की रोटी। और फिर मैं इनसे बात करने लग गई थी तो बीच में कुछ सूट नहीं किया, खाना मेरा बन गया। तो चलिए पहले खाते हैं खाना। और आज मैं ब्लाउज़ की ब्लाउज़ सिलने वाली हूँ अपना तो वही शेयर करूँगी आपके साथ। तो यहाँ पे देखिए पालक का रायता और आलू की रोटी, ये चीज़ें <laughs> सर्दी में खाने की कुछ अलग ही मतलब मज़े होते हैं। तो चलिए पहले खाते हैं खाना, फिर बाद में आप लोगों से मिलते हैं। खाना मेरा जैसे कि मैंने बताया था, आजकल रूटीन थोड़ा सा चेंज कर दिया है, नहाने के बाद ही बनाते हैं खाना और फिर साथ के साथ खा लेते हैं, क्योंकि सर्दी में ठंडा खाना अच्छा भी नहीं लगता है। खाना पीना खा के बर्तन धोए और थोड़ा सा किया मैंने आराम और अभी बजने वाला है लगभग साढ़े बारह या एक।
साढ़े बारह। सोच रही हूँ मैं ब्लाउज सिलने की। अब देखती हूँ थोड़ा सा ठंडा जैसा लग रहा है, धूप में जाके काट लूँ। धूप में जाके या तो या फिर यहीं पे काट लेती हूँ, धूप में जाके सिलाई कर लूँगी। और इसका देखिए, इसका मैचिंग ना ख़राब हो गया। इसका जो नेट वाला ब्लाउज़ था ना, उसके बाजू थोड़ा सा मतलब खिसक गई है, बाजू थोड़ा सा टाइट भी आ रही थी इस वजह से। तो चलिए काम सारा ख़त्म हो गया, दस बीस मिनट बैठे बैठे हो गई थी, अभी सिलाई कर लेते हैं अपना। ठंडी काफ़ी काफ़ी तो कुछ नहीं, लेकिन आज थोड़ा सा बादल जैसा हो रहा है, इससे थोड़ी सी लग रही है। साढ़े बारह। सोच रही हूँ मैं ब्लाउज सिलने की। अब देखती हूँ थोड़ा सा ठंडा जैसा लग रहा है, धूप में जाके काट लूँ, धूप में जाके या तो या फिर यहीं पे काट लेती हूँ, धूप में जाके सिलाई कर लूँगी। और इसका देखिए, इसका मैचिंग ना ख़राब हो गया। इसका जो नेट वाला ब्लाउज़ था ना, उसके बाजू थोड़ा सा मतलब खिसक गई है, बाजू थोड़ा सा टाइट भी आ रही थी इस वजह से। तो चलिए काम सारा ख़त्म हो गया, दस बीस मिनट बैठे बैठे हो गई थी, अभी सिलाई कर लेते हैं अपना। ठंडी काफ़ी काफ़ी तो कुछ नहीं, लेकिन आज थोड़ा सा बादल जैसा हो रहा है, इससे थोड़ी सी लग रही है।
तो बस आज आलस को छोड़ दिया मैंने साइड में और यहाँ करने लग गई ब्लाउज़ की कटिंग, क्योंकि आलस में बस दोपहर का समय ऐसे ही निकल जाता है। और मुझे जब मैं अपना ब्लाउज़ सिलती हूँ तो आप लोगों के साथ शेयर कर ही देती हूँ कि थोड़ी बहुत किसी की हेल्प हो जाए, अच्छी बात है, मेरा तो काम है तो अपना करती ही करती हूँ। तो मुझे कमेंट आया था, दीदी आप मतलब बेल्ट के ब्लाउज़ नहीं सिलती हो, ये तीरा वाले जो नीचे से होते हैं तो सिलने को सिल लेती हूँ, लेकिन मैं कम ही पहनती हूँ। लेकिन आज जो है जो बेल्ट वाला सिलूँगी तो इसी वजह से अगर किसी को देखना होगा तो आप लोग देख सकते हो। तो बस जितनी मुझे चौड़ाई की ज़रूरत थी, मेरा मतलब ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग जो नाप उसी हिसाब से मैंने काट लिया है। और एक परत को जैसे रखती हूँ हमेशा ही छोटा, थोड़ा सा आगे वाले को बड़ा रखती हूँ, पीछे वाले को छोटा, वो चीज़ करके और मैंने इसको फोर फोल्ड कर और अब हमें इसमें अपना नाप लगा लेंगे जो गले और मुड्ढे और गले की चौड़ाई में ज़्यादा हमेशा से मतलब रखती नहीं क्योंकि ब्लाउज़ के गले हैं, इसमें जैसे सूट का हम बनाते हैं तो उसमें लगता है बुकरम तो फिर वो फैलने नहीं देता है गले को, लेकिन इसमें कोई बुकरम वगैरह यूज़ नहीं होता है। तो अगर इसकी ज़्यादा चौड़ाई ले दो ना, फिर ये फैलता है कंधों से और ज़्यादा गिर जाता है। तो मैं ढाई के अंदर ही अंदर इसकी चौड़ाई रखती हूँ ऊपर से और नीचे से गहरा जितना रखना हो उतना रख सकते हैं। मैं तो छः या साढ़े छः कुछ ऐसा ही रखती हूँ, साढ़े छः का सामने वाला फ्रंट में, बैक में तो फिर उसको फिर बाद में और मैं इसमें कट कर दूँगी और गुलाई दे के इस तरीके से काट लेती हूँ। और डिज़ाइन वगैरह ज़्यादा इन इन ब्लाउज़ में तो सच बताऊँ डालना ही बेकार है। आजकल इनके कपड़े इतने ख़राब आ रहे हैं, ये ब्लाउज़ चलते नहीं है बिल्कुल भी, सिलाई इनकी इतनी जल्दी खिसकती है और पहनने में भी कंफर्टेबल नहीं होती हैं ये। तो बस मुड्ढे को भी मैंने ऐसे काट लिया था, साढ़े तीन इंची मैंने इसको मुड्ढे को रखा है और नीचे से रखा है छः इंची। तो अब बैक में फिर दोबारा से थोड़ा सा और मैं इसको कट कर लूँगी। ये मेरा हो जाएगा नौ, साढ़े नौ का, दस के समथिंग शायद था ये। इतना इसका मैंने डीप पीछे का रखा है, साढ़े नौ का शायद मैंने रखा है इसको और बस इसको कट कर लिया है। और जिस तरीके से मैं इसको कट कर रही हूँ उसी तरीके से सेम हम पीछे वाले वो सॉरी अस्तर को भी हम उसी तरीके से कट कर लेंगे। और अब आती बात बेल्ट की, जो लोग बेल्ट बोल्ट लगाने की बोलते हैं ना, तो बस यहाँ से मैंने रखा है इसको साढ़े चार इंची। और अपने मतलब मैं थोड़ा सा लेंथ मेरे ब्लाउज़ की साढ़े तेरह इंची, चौदह इंची नीचे की रहती है। अगर किसी का मैं तो आधा इंची का फ़र्क लगभग आएगा। और मैंने जो बीच वाली प्लेट होती है उसका निशान लगाया और वहाँ तक हमें इसमें लेना गुलाई और उसके बाद एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी और इधर से साढ़े चार रखा है, इधर से शायद ढाई रखा था मैंने, इसमें अच्छे से नज़र नहीं आ रहा है, मतलब दो इंची का इतना गैप हो ही जाता है। बस इस तरीके से इसकी बेल्ट बन जाती है। इसी तरीके से बना दी, सेम इसी तरीके से इससे कटी, वही उसमें से भी हमें काट लेना है अस्तर में से, और फिर बाद में जोड़ना कैसे वो चीज़ में मैं आपको दिखा दूँगी बाद में। यहाँ पे बस पट्टी निकाल लेते हैं जो ब्लाउज में आई बनाने के लिए लगेगी। बाजू भी मैं अभी इसकी कट कर लूँगी, बाजू ज़्यादा नीचे नहीं रख रही हूँ, बहुत छोटी वाली रखूँगी क्योंकि एक तो इसमें कपड़ा भी कम है और दूसरा फिर ये कपड़ा ही अच्छा नहीं है तो इसी वजह ज़्यादा लेंथ वाली बाजू मैं नहीं रख रही हूँ। फिर इसमें पूरा लग जाएगा कपड़ा पूरा मैंने अगर इसको किया तो, क्योंकि चौड़ाई में थोड़ा सा कपड़ा कम है तो इस वजह से मैंने सोचा छोटी रख लेती हूँ। और मैंने ओढ़ लिया दुपट्टा। ये हैवी साड़ी है, इसको सर सर पे मतलब केयर करना बड़ा मुश्किल होता है, साड़ी सर पे नहीं रहती, थोड़ा अजीब सा भी लगता है। और मेरा वीडियो मुझे लग रहा है मेरे जानने वाले काफ़ी देखते हैं ससुराल साइड से, तो इसीलिए थोड़ा और अच्छा नहीं लगता है, तो मैंने दुपट्टा ही ओढ़ लिया है अपना। और बस यहाँ पर बाजुओं को काट लिया, बाजुओं में भी सेम ऐसे ही रखना होता है, थोड़ा सा उसको शेप देना होता है और दो से दो इंच का गैप यहाँ भी होता है, दो से ढाई इंच का गैप।
और पूरा ब्लाउज कट गया। देखिए यहाँ पे चिड़िया पता नहीं कहाँ से आ गई थी उड़ के मतलब फिर इसको अभी नज़र नहीं आ रहा था। देखिए तो मैंने बैक वाला जो इस पार्ट की सिलाई ना मैंने इस पर लगा ली और कई बार मैं आपको दिखा भी चुकी हूँ, इसीलिए मैंने नहीं दिखाया। और इसको भी मैंने साइड साइड लगा लिया सिलाई और फिर मैंने लगा ली प्लेट्स डालने के निशान। तो पहले हम प्लेट्स डालेंगे, प्लेट डालने के बाद हमें इसमें अटैच करना है। तो पहले हम इसको सिल लेंगे आपस में अस्तर और इस पट्टी को नीचे नीचे आधा एक इंची के मार्जिन पे, फिर उसके बाद हम इसको उसमें जॉइंट करेंगे। तो पहले हम प्लेट डाल लेते हैं। ये प्लेट थोड़ी सी नीचे वाली भारी डलती है और साढ़े नौ इंची, दस इंची इतने पे मैं प्लेट का रखती हूँ। अपने उसके अकॉर्डिंग मतलब रखना पड़ता है। ये भी बहुत ज़्यादा हो रखी हूँ <laughs> तो उस वजह से भी मुझे मतलब आजकल सच में सोचती भी हूँ थोड़ा सा वेट कम करूँ कम करूँ, लेकिन पता नहीं सोच सोच के रह जाती हूँ बस। और इसमें डाल लेती हूँ मैं सारी प्लेट्स और प्लेट्स डालने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि बेल्ट कैसे लगानी होती है। और बेल्ट का वैसे हाँ सही लगता है पहनने में, ज़्यादा तो कुछ ऐसा अंतर आता नहीं है, पर हाँ थोड़ा सा ज़रूर आता है बेल्ट से। फिटिंग थोड़ी सी और अच्छी आ जाती है बेल्ट लगाने से। तो बस इस तरीके से फटाफट से चलिए लगा लेते हैं अपनी सारी प्लेट्स इसमें डाल लेते हैं। और बस लास्ट वाली जो होती है वही वही जो नीचे की प्लेट होती है वही थोड़ी सी हैवी डलती है, बाकी तो बस बहुत छोटी छोटी प्लेट्स डलती हैं। और जिस किसी को नहीं, देखिए मैंने इस तरीके से सिल लिया, जैसे मैंने आपको बताया था ना कि नीचे नीचे उसको सिल के और बस इस तरीके से सीधा कर लेना। और सीधा करके बस अब हम इसको जॉइंट करेंगे। और जॉइंट कैसे करना है चलिए दिखाती हूँ आपको। <laughs> मेरे थोड़ी सी पीछे की तरफ़ देखने में लग रही थी, मैंने टीवी चला रखा था, थोड़ा टाइम पास होता जाएगा। और दो घंटे का, डेढ़ से दो घंटे का समय लगा था मैंने सिल के पूरा कर दिया था इसको। तो बस उसको सीधा पार्ट रखना है और इसको उल्टा रखना है ऊपर से बेल्ट वाले को। और बस आधा इंच के मार्जिन पे ज़्यादा हमें इसको नहीं दबाना, बहुत थोड़ा थोड़ा ही दबाना है और इसको हम सिल देंगे। और ये देखिए इस तरीके से ये लग के तैयार हो हो गया। अभी हम बाकी की जो जितना भी इसमें वो है और बाजुओं को देखिए मैंने इस तरीके से बना के तैयार कर लिया। एक साइड कपड़ा कम था तो जिसको मैंने जॉइंट करके बराबर कर लिया। और बस अभी सारे पार्ट्स आपस में जोड़ने की बारी आती है और इसके बाद फिर मैं इसमें लगाऊँगी पाइपिंग, जो गले पे पाइपिंग लगती है। और उसके बाद बस बाजू लगा के और फिर फिटिंग मारना हो जाएगा। बस इतना काम इसमें बचा है, काफ़ी सारा काम इसमें हो गया ब्लाउज में। और तो बस पहले मैं इसके जो ये मुड्डे होते हैं ऊपर वाले शोल्डर, इनको आपस में अटैच कर लूँगी। और इनको अटैच करने के बाद फिर मैं अब की बार इसमें रखी मैंने पट पाइपिंग, क्योंकि ये कपड़ा इतना खरखरा, इतना मतलब पाइपिंग इसकी और ज़्यादा चुभती है, तो मैंने इसकी पाइपिंग न लगा के अस्तर की पाइपिंग मैं इसमें जॉइंट कर रही हूँ। तो अस्तर की तो फिर पट होती है अंदर की तरफ, मतलब इसको फोल्ड कर दिया जाएगा। तो बस पहले इसको मैं साइड साइड से सिल लेती हूँ, पूरा सिलने के बाद फिर मैं इसको देखिए इस तरीके से मैंने डबल फोल्ड करके इसको लगाया है।
तो मैंने रखी है यहाँ पे ढाई इंची का निशान लगा लिया। मुझे मुड्ढा बस ढाई इंची का ही चाहिए बन के तैयार। और बस मैं साइड से यहाँ से सिलना शुरू करूँगी। और अगर छोटा बड़ा जैसे अंदाज़ नहीं पड़ता है ना तो बाजू के बीच में निशान लगा सकते हैं और बाजू के बीच में उस हिसाब से आप देख सकते हैं कि बाजू छोटी बड़ी तो नहीं हो रही, पर मेरी परफेक्ट थी तो इसीलिए मुझे देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मेरा बिल्कुल फिक्स आया था इसमें। और अब मैं लगा रही हूँ फाइनली फिटिंग की सिलाई। ऐसे ही मैंने दूसरी बाजू को तैयार कर लिया था। अभी फाइनली फिटिंग की लगा के और लास्ट वाले पार्ट में बस चुन्नट और डालनी बाकी है। तो बस अभी एक बार ऐसी ही सिलाई लगा लिए, फिर दूसरी बार ब्लाउज़ से मैं नाप लूँगी और नापने के बाद मैं इसमें फिर एक और सिलाई लगाऊँगी तो वो फिर मेरी फाइनल सिलाई हो जाएगी, मतलब बिल्कुल बन के कंप्लीट हो जाएगा। तो बस मैं इसमें डाल देती हूँ पीछे वाली चुन्नट है और कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखिए बन के हो गया तैयार। मेहनत तो मुझे लगी, लेकिन मेरी मेहनत का फल सामने है। दो घंटे में मैंने अपना ब्लाउज सिल के कर लिया तैयार। और आप लोगों को अगर कुछ पूछना हो, अगर आप में से जो लोग कोई सिलना चाहते हैं तो मैं कमेंट में बता सकती हूँ, अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो। तो चलिए मैं पीती हूँ चाय, क्योंकि अभी बज गए थे तीन, चाय का हो गया था टाइम। और आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आप सभी को वीडियो आज का अच्छा लगा होगा। Thank for watching.